Hello friends, welcome to my channel creating wealth. तो आज हम बात करेंगे पावर सेक्टर से एक स्टॉक के बारे में, जानेंगे कि कंपनी किन प्रोडक्ट्स में डील करती है, कंपनी के आगे क्या Future plans हैं और उसको देखते हुए स्टॉक का क्या Target हो सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो कंपनी का नाम है NLC INDIA LIMITED और एनएलसी इंडिया जो है गवर्नमेंट की ही कंपनी है, एंटरप्राइज से नवरत्न कंपनी है। जबकि आप देखेंगे एक अच्छी खासी जो है कंपनी की एक, एक वैल्यू है इंडिया के अंदर, गवर्नमेंट की वैल्यू है, गवर्नमेंट की कंपनी है एनएलसी इंडिया। मैं आपके सामने इसकी थोड़ा एक इंट्रोडक्शन रखता हूं, तो आप देखेंगे तो नवरत्न कंपनी 1956 में जो है ये कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी और कंट्रोल जो करी जाती है वो मिनिस्ट्री ऑफ कॉल के थ्रू जो है इनको जो है एडमिनिस्ट्रेशन जो है इनका कंट्रोल किया जाता है। Mining, power generation and trading of power, in three segments में जो है कंपनी का बिजनेस है। रीजनल प्रेजेंस से नेशनल लेवल तक की प्रेजेंस है कंपनी की। एडवांस टेक्नोलॉजी जो है यूज करती है। Robust financial performance and revenue, profit and net worth, highest domestic credit rating मौजूद है। कंसिस्टेंटली ट्रैक रिकॉर्ड है डिविडेंड देने का। स्किल्ड मैन पावर है कंपनी के पास में। प्रेजेंट कंपोजिशन ऑफ बोर्ड की अगर देखेंगे तो टोटल 10 डायरेक्टर्स मौजूद हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कंपनी, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आप यहाँ पे देख ही सकते हैं। Chairman cum managing director Shri Rakesh Kumar, और इस तरीके से जो इनका जो है कंप्लीटली बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का पूरा का पूरा चिट्ठा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये कंप्लीटली। इसके बाद में विजन, अगर हम देखते हैं कि कंपनी किस तरीके से जो है आगे काम करना चाह रही है, तो आप देखेंगे तो continue to develop and sustain and expertise in power and mining with focus on growth and financial strength and be social responsive, achievable, sustainable development and be sensitive to emerging environmental issues. तो कंपनी जो है एक लगी हुई है। पावर सेक्टर की अगर बात करें तो पावर की आगे जो है एक अच्छी खासी डिमांड जो है आती हुई दिखेगी। जैसे कि मैं आपके सामने रखूं तो जिस तरीके से बुलेट ट्रेन्स के जो बिजनेसेस हैं, आगे हाउसिंग फॉर ऑल है, अर्बन एरिया में जो डेवलपमेंट है उसकी तरीके से, तीसरी बात जो इंडस्ट्री जो धीरे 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 करके अपना जो एरिया और बढ़ा रही है उसको देखते हुए, और काफ़ी चीज़ें हैं जैसे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं, तो इस तरीके से जो है काफ़ी चीज़ें हैं, मेट्रोज हैं, तो स्मार्ट सिटीज़ हैं, तो पावर की जो है आगे एक ज़रूरत बढ़ती हुई दिखेगी। इवोल्यूशन एंड की माइलस्टोन अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो कंपनी ने धीरे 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 करके अपने एरिया को, अपनी कैपेसिटी को इंक्रीज किया है काफ़ी अच्छे तरीके से। एंड यहाँ पे पैन इंडिया प्रेजेंस की अगर बात करें तो कंपनी की एक अच्छी खासी प्रेजेंस मौजूद है एक ऑल ओवर द इंडिया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। एंड कोर बिजनेस अगर आप देखेंगे तो माइनिंग, एंड साथ ही साथ power generation. तो कोर बिजनेस है कंपनी का। एंड uh, जिसमें देख सकते हैं आप रिन्यूएबल एनर्जी की कैपेसिटी भी जो है इनकी बढ़ी है विंड एंड सोलर के थ्रू। एंड यहाँ पे डिटेल्ड ऑफ और इन्वेस्टमेंट की अगर बात करें तो यहाँ पे देखेंगे तो एक अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट जो है कंपनी ने एक करके भी दिखाया है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो Thermal में काफ़ी अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट किया है इन्होंने एंड हर जगह पे जो है इन्वेस्टमेंट इन्होंने जो है बढ़ाया है। 2019-20 के मुकाबले 2020-21 में इन्वेस्टमेंट बढ़ाया है। स्ट्रॉन्ग इन हाउस कैपेबिलिटी है कंपनी के पास में, expertise in open cast mining and power generation, lignite resource for captive consumption, nodal agency for lignite mining. तो देख सकते हैं एक फाइनेंशियल्स अगर आप देखेंगे तो कंपनी के एक यहाँ पे अगर बात करें फाइनेंशियल्स की तो एक यहाँ पे अगर मैं आपके सामने आरओसी रखूं तो आरओसी एक अच्छी खासी है कंपनी की। एंड फाइनेंशियल्स अगर आप net worth and loan outstanding अगर आप देखेंगे, यहाँ पे अगर रेटिंग्स देखेंगे तो एक रेटिंग यहाँ पे स्टेबल भी है, कुछ रेटिंग जो है नेगेटिव भी आई है। एंड uh, लेकिन केयर रेटिंग अगर इंडिया रेटिंग देखेंगे तो ए वन प्लस की रेटिंग मिली हुई है। यहाँ पे कुछ माइनिंग सेक्टर की अगर बात की जाए तो power generation में अगर आप देखेंगे एंड रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस अगर आप देखेंगे तो एक धीरे धीरे मतलब ये एक यहाँ पे देख सकते हैं परफॉर्मेंस इनकी एक मिली जुली सी परफॉर्मेंस जो है आ रही है माइनिंग सेगमेंट से, पावर सेगमेंट से एक मिली जुली सी जो है एक परफॉर्मेंस इनकी आती हुई दिख रही है। मार्केट अपॉर्चुनिटी किस तरीके से ये देख रहे हैं, जैसे power demand and renewable potential जो है वो बढ़ती हुई दिखेगी, अनटैप्ड सोलर पोटेंशियल जो है आप देख सकते हैं, दूसरा ऑल इंडिया इलेक्ट्रिसिटी रिक्वायरमेंट धीरे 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 करके जो बढ़ती हुई दिखेगी, इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी रिक्वायरमेंट और target renewable energy by twenty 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 two तक, तो 2022 तक जो इनके Target रिन्यूएबल एनर्जी है वो भी, तो जहां पे मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में कंपनी की जो एक, एक फोकस है, एक Target है, एक पावर डिमांड को लेके रिन्यूएबल पोटेंशियल को लेके, तो उससे जो है कंपनी एक अच्छा खासा मुझे लगता है एक परफॉर्मेंस दिखाती हुई नजर आएगी। एंड लिग्नाइट रिजर्व वगैरह देखेंगे तो इंडिया के अंदर जम्मू कश्मीर, राजस्थान, गुजरात, तमिलनाडु, केरला, पुडुचेरी, वेस्ट बंगाल में है। अच्छा खासा इनके पास में एक सोर्स है रॉ मटेरियल का। पावर सेक्टर अगर आप देखेंगे इंडिया के अंदर पर कैपिटा कंजप्शन धीरे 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 करके इंक्रीज हो रहा है, उससे एक इनको अच्छी खासी फायदा देखने को मिलेगा। ग्रोथ प्लान क्या है एनएलसी के पास में, जो ग्रोथ प्लान है विजन 2025 के हिसाब से आप देखेंगे एग्जिस्टिंग कैपेसिटी इनकी ये है एंड एडिशनल प्रपोज्ड जो है ये है। तो आप देखेंगे करीब करीब यहाँ पे अगर बात करें तो टोटल पावर, टोटल जो कैपेसिटी है उसको ये यहाँ से डबल करते हुए नजर आएंगे आने वाले टाइम में। आने वाले टाइम में इनकी जो कैपेसिटी पावर है, पावर जनरेट की कैपेसिटी है, उसको ये डबल करते हुए नजर आएंगे। तो ये कंपनी के लिए जो है मुझे लगता है एक अच्छा खासा काम करती हुई नजर आ सकती है। ग्रोथ प्लान ओवर थ्री इयर्स के लिए हम देख सकते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे भी कंपनी जो है एक अच्छा खासा काम करती हुई नजर आएगी और एडिशनल जो है अपनी कैपेसिटी को बढ़ाएगी कोल बेस्ड में एंड रिन्यूएबल में। तो यहाँ पे ऑनगोइंग अपकमिंग माइनिंग प्रोजेक्ट्स भी जो है कंपनी के पास में मौजूद है, जो कंप्लीट होते हुए आएंगे 2027-28 तक। ये प्रोजेक्ट जो है अंडर फॉर्मुलेशन है एंड ये कंप्लीट ये कंपनी के जो है ऑन होल्ड पे हैं। तो कुछ प्रोजेक्ट जो है इनके आने वाले टाइम में जो है आते हुए दिखेंगे। तो देख सकते हैं इनके पास में ये भी काफ़ी प्रोजेक्ट मौजूद हैं 2021-22 के अंदर, कुछ और अंडर फॉर्मुलेशंस चल रहे हैं, कुछ ऑन होल्ड पे हैं। तो इस तरीके से कंपनी के पास में एक, एक प्रोजेक्ट भी जो है मौजूद हैं आने वाले टाइम के लिए। तो अगर ओवरऑल अगर आप देखी जाए तो पावर सेक्टर में पीएसयू कंपनी है और उनका जो फंडामेंटली अगर आप देखेंगे तो आगे मुझे लगता है कि जिस तरीके से जो ये वर्कआउट कर रहे हैं आने वाले टाइम में पॉसिबिलिटी है, जिस तरीके से अपनी कैपेसिटी को जो है एडिशनल और बढ़ा रहे हैं, मुझे लगता है कि कंपनी का जो है रेवेन्यू प्रॉफिटेबिलिटी में आगे बढ़त आपको देखने को मिल सकती है। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक जरूर करिएगा और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। बात करते हैं स्टॉक के चार्ट की। हालांकि जैसा इनका बिजनेस है उस हिसाब से देखेंगे तो स्टॉक में ऐसा कुछ नहीं देखने को मिल रहा। स्टॉक बहुत ही ज्यादा मरा हुआ स्टॉक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे, और अपने लाइफ टाइम हाई को तो ये अचीव भगवान जाने कब करेगा। यहाँ पे अगर आप देखेंगे 2008 में जो है इसने ये दो एक अचीव किया था लाइफ टाइम हाई, उसके बाद में देखेंगे तो अपने वेरी वेरी ट्रेंड में जो है स्टॉक अभी भी घूम रहा है, जबकि पावर सेक्टर के जो स्टॉक्स हैं काफी अच्छे खासे एरिया में ऊपर निकल चुके हैं, बहुत बहुत ऊपर निकल चुके हैं, लेकिन ये स्टॉक कहीं नहीं निकल पाया है अभी तक। और लेकिन शॉर्ट टर्म के हिसाब से मैं आपके सामने रखूंगा, क्योंकि इस हिसाब से तो मुझे नहीं लगता कि कुछ इसमें जो है अभी है। हालांकि नीचे अगर किसी को अगर अपने जिन्होंने ले रखा है तो 45 के 46 के आसपास का एक जरूर अपना बेस मान के चलें, इसके नीचे जाता है तो तुरंत निकलने की कोशिश करें। शॉर्ट टर्म के लिए देखते हैं कि शॉर्ट टर्म के लिए क्या व्यू इसमें जो है बन सकता है। तो यहाँ पे देखेंगे तो शॉर्ट टर्म में भी हालांकि कुछ ऐसा कुछ खास मूवमेंट इसमें दिख नहीं रहा है स्टॉक में। एक ये शेयर ने जो है यहाँ पे एक हाई लगाया है रिसेंटली 74 के आसपास, और उसके बाद में अगर आप देखेंगे तो 38.2% की रेजिस्टेंस के नीचे ही स्टॉक अभी भी ट्रेड कर रहा है, मतलब अपनी बेयरिश टेरिटरी में स्टॉक अभी भी ट्रेड कर रहा है। तो मुझे लगता है कि शॉर्ट टर्म एंड लॉन्ग टर्म के लिए इस स्टॉक से अगर आप दूर भी रहेंगे तो कोई ऐसी दिक्कत की बात नहीं है। और काफी स्टॉक्स हैं पावर सेक्टर के अंदर जिन स्टॉक्स में आपको जो है अपनी स्टेक लगानी चाहिए, अपनी स्टेक लेनी चाहिए।
इस पीएसयू स्टॉक को अगर आप छोड़ भी देंगे तो मेरे हिसाब से कोई ज़्यादा ऐसी बड़ी बात नहीं है, क्योंकि स्टॉक्स जब तक ये परफॉर्म ना करे, क्योंकि ना तो ये आप देखेंगे तो मंथली चार्ट पे कोई बढ़िया परफॉर्मेंस इसमें दिखने को देखने को मिल रही है, कंसोलिडेशन सा कर रहा है 40 के बीच में, बस 40 से 50-60 के बीच में बस कंसोलिडेशन सा करता हुआ दिख रहा है। और अगर वीकली अगर लेवल पे भी देखेंगे तो वीकली लेवल पे भी कुछ नहीं है, आप देख सकते हैं वीकली चार्ट कुछ खास चार्ट नहीं इसके जो है बने हुए हैं। तो मुझे लगता है कि यहाँ से इसमें अगर एक चाल ऊपर की अगर आपको देखने को मिलेगी तो हो सकता है साठ रुपए तक पैंसठ रुपए तक ये जाता हुआ देखे, क्योंकि ये वाली कैंडल जो है फॉर्मेशन एक ठीक ठाक सा हो रहा है, क्योंकि फिलहाल जो है कोल के प्राइसेस बढ़ा रही है कोल इंडिया, और ये भी अपने जो है प्राइसेस इनके भी जो है कुछ एरिया जो है प्राइसेस बढ़ते हुए दिख सकते हैं। तो इससे मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत इनको एक फ़ायदा देखने को मिलेगा। अदरवाइज स्टॉक में कोई ऐसी जान नहीं दिख पा रही है, तो हो सकता है कि आप पॉसिबल आप इससे बढ़िया कोई और स्टॉक पावर सेक्टर में चॉइस करें, चूज करें, वो अच्छा खासा रहेगा। क्योंकि इसको निकलने के लिए मैं आपके सामने रखूं इस स्टॉक को जो है अगर चाल इसमें अगर बनती है तो मेरे हिसाब से करीब करीब इस स्टॉक को एक हंड्रेड रुपीस का जो एक एरिया है, हंड्रेड रुपीस की एरिया को कंप्लीटली क्रॉस करना पड़ेगा। हंड्रेड, हंड्रेड वन ट्वेंटी टू, तो मुझे लगता है सौ, एक सौ बाईस के एरिया इसके लिए काफ़ी एक हर्डल्स वाले एरिया हैं। यहाँ से कहीं निकले ऊपर तब कहीं जाके जो है इस स्टॉक में एक कुछ परफॉर्मेंस ऊपर की देखने को मिल सकती है। देख सकते हैं कि ये जो एरिया है अभी भी एक सौ बाईस, एक सौ तेईस रुपए तक भी जी अपनी बेयरिश रेंज में ही जो है रहेगा। यहाँ से मतलब अगर डबल भी हो जाएगा तब भी अपनी बेयरिश रेंज में ही रहेगा। बहुत ही ज़्यादा मतलब मरा हुआ स्टॉक है। यहाँ से मुझे लगता है आप अपना पैसा निकाल के कहीं और लगाएं तो बेटर रहेगा। और यहाँ पे अगर बात करते हैं स्टॉक की ईपीएस की, तो 10 की ईपीएस है, 10 की फेस वैल्यू है। डिविडेंड यील्ड हालांकि अच्छी है, क्योंकि मोस्टली पीएसयू स्टॉक्स में देखेंगे तो डिविडेंड यील्ड अच्छी खासी रहती है। 4.34 की डिविडेंड यील्ड है, स्मॉल कैप कंपनी है। यहाँ पे अगर बात करते हैं तो डिविडेंड की, तो बेशक रेगुलर डिविडेंड ये पे कर रहे होंगे, 18, 19, 20, 21 देख सकते हैं आप, रेगुलरली डिविडेंड जो है पे कर रही है कंपनी। एनुअली रेवेन्यू की बात करेंगे तो रेवेन्यू में देख सकते हैं आप गिरावट देखने को मिल रही है। प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो देख सकते हैं साल दर साल गिरावट देखने को मिल रही है। डेप्ट की बात करें तो डेप्ट भी कंपनी पे जो है अब एक बनी हुई है। और यहाँ क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी अगर परफॉर्मेंस मैं आपके सामने रखूं तो देख सकते हैं कोई एक खास ऐसी अच्छी खासी कोई परफॉर्मेंस नहीं आ रही है रेवेन्यू के लिहाज से, हालांकि परफॉर्मेंस ठीक है। प्रॉफिटेबिलिटी में देखेंगे तो कुछ खास परफॉर्मेंस कंपनी की तरफ से नहीं देखने को मिल रही है कुछ अच्छी खासी। ईपीएस भी कंपनी की जो है डमाडोल चल रही है। तो एफ I D I के पास में हालांकि होल्डिंग काफ़ी अच्छी खासी है, प्रमोटर्स के पास में एक अच्छी खासी होल्डिंग है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास मुझे लगता है कंपनी की जो है एक देख सकते हैं आप यहाँ पे तो 80 परसेंट के आसपास की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास में होल्डिंग है। एंड यहाँ पे अगर बात करें तो आरओई की तो 10 की आरओई है, डेप्ट अच्छा खासा है। तो ऐसे जद्दोजहद वाली कंपनी के अंदर जस्ट लाइक मुझे लगता है कोल इंडिया की तरह इसका भी एक परफॉर्मेंस ऐसे ही रहने वाला है। और हालांकि देखते हैं कंपनी आगे जिस तरीके से रिन्यूएबल एनर्जी में अगर मान के चलो अपना फोकस अगर करती है, वहां से अगर कुछ अगर करती हुई दिखती है, परफॉर्मेंस अगर बढ़ती हुई दिखती है ग्रीन एनर्जी की साइड, तो मुझे लगता है कुछ ये कुछ खास काम जो है कंपनी कर पाएगी। आगे देखते हैं होपफुली कैसा रहता है। तो लॉन्ग टर्म के लिए अगर लेना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से अभी कोई फ़ायदा नहीं है। शॉर्ट टर्म के लिए भी कुछ खासा ऐसा कोई एक अच्छा खासा इसका एक चार्ट परफॉर्मेंस नहीं है। तो छः छः महीने आठ आठ महीने अगर यहीं के यहीं अगर स्टॉक खड़ा रहेगा तो कोई फ़ायदा भी नहीं है पैसा लगाने का, क्योंकि काफ़ी स्टॉक्स ऐसे हैं को पावर सेक्टर के अंदर ही जो अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, वहाँ पे आप पैसा लगाएंगे अच्छा है। जब ये स्टॉक चलेगा तब के तब देखेंगे। ओके, तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक जरूर करिएगा, और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगर आपको तब भी इस स्टॉक से रिलेटेड अगर कोई और भी क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। Thank you.